नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान निग्ञान के बारे में तो इसमें हम लोग इतिहार टॉपिक पर चैचा कर रहे हैं इसमें हम लोग बात कर रहे हैं आधुनिक भारत की प्रमुखियोद देख चुके हैं आज बात करने वाले हैं भारत में यूरो दियाज 1487 इसमी में आसा अंतरी पहुंचा तथा उस जगे को तूफानी अंतरीम नाम दिया 17 मई 1498 को पुर्दगाली यात्री वासको डिगामा समुत्री मार्ग से कैप ओप गुड़ ओप की रास्ते भारत में कालीकट वंदारगाय पर पहुंचा ठीक है कालीकट के जमोरियन ने वासको डिगामा का स्वागत किया तो आपको याद रखना है सबसे पहले आपका बार्थोलोमिय डियाज 1487 में आसा अंतरी पहुंचा तथा उस जगे को उसने क्या नाम दिया था तूफानी अंतरीम फिर आँगे 17 मई 1498 को पुर्दगाली यात्री वासको डिगामा समुद्री मार्ग के रास्ते कैप और गुड हॉप के रास्ते भारत में कालीकट वंदरगार पर सरपतम पहुंचा कालीकट में उस समय कौन राजा था जमोरियन इसने वासको डिगामा का स्वागत किया क्या किया स्वागत किया वासको डिगामा द्वारा भारत से ले जाये गया मसाला उसकी पूरी यात्रा खर्ष से साट गुना अधिक दाम पर भिका अब इसी से अंदाजा लगा लीजे यूरोब में हमारे यहां के मसालय की कितनी कीमत थी कितनी जरूरत थी उसे मांगती जो वासको डिगामा था वो भारस से जो मसालय ले गया उसका जो ख्रेश हुआ उसे ले जाने में उसका 60 गुना उसे ला हुआ समझ में आया कितना 60 गुना ला हुआ वहाँ 60 गुना अधिक दाम परविका यूरोपिये व्यापारी अफीका से सोना, हाती, दात एवं गुलाम जैसी चीजें ले जाया करते थे पंद्रे सु तीन में पंद्रे सु तीन में पुर्दगालियों ने अपना पहला दुरूग कोचीन में स्थाफित किया पूछा जा सकता है सरब पित्हम पुर्दगालियों ने अपना पहला दुरूग कहां बनाया था? कोचीन में कहां? कोचीन में ठीक है? पूर्थगालियों ने अपना दूसरा दुर्ग 1525 में कन्नूर में बनाये था कहां बनाये? कन्नूर में बनाये था ठीक है? आगे बात करते हैं आप लोग 1509 में गुजरात तथा मिस्स के सयुप्त बेड़े को फ्रांसिसको डी अलमेडा ने पराजित किया था फ्रांसिसको डी अलमेडा पित्थम पूर्दगाली वायसरा था याद रखिये अलफांसो डी अलवुकर्ख 1503 में इसकोई डेन कमांडर की रूम में आया था 1509 में इसे ही भारत का वायसरा नीपत किया गया इसे ही पुर्दगीज सक्ती का वास्तिविक संस्था पक माना जाता है किसे अलफांसो डी अलवुकर्ख को अलवुकर्ख 1503 में इसवी में भारत आया अलवुकर्ख 1509 इसवी में पुर्दगाली गवनर निक्त किया गया अल्भुकर्ग ठीक है अल्भान्सो डी अल्भुकर्ग पंदरे सो नो से पंदरे सो पंदरे इस भी तक भारत में पुर्दगी सक्ति का वास्त्विक संस्थापक माना जाता है अल्भुकर्ग ने गोअ अधिगेन में तिमेया नामक हिंदू से साहता ली थी 1510 इस भी में अल्भुकर्ग ने गोअ को बीजापुल के सुल्टान यसोप आदिल साहे से जीता थी गोअ भारत में पुर्दगाली राज किरादानी 1530 इस भी में बना पुर्दगालीयों ने दीव एवं दमन पर क्रम सा 1535 इस भी और 1569 इस भी में अधिकार किया था बात करते हैं ये ये रोपियन आगे ये ये रोपिये कंपनियों का भारत आगमन इस भी में पुर्दगाली कंपनियों का भारत आगमन कब हुआ तो आपको बता देना है 1498 इस भी में अंग्रियेजों के बारे में पूँचें तो 1621 इस भी में डच के बारे में पूँचें तो 1602 डैनिस के बारे में पूँचें तो 1664 और सुईडिस के बारे में पूँचें तो 1731 में ठीका आगे बात करते हैं गोआ गोडों के आयत के लिए पिसिद्ध था गुआजु आपका था एक घोडों के आयात के लिए फिस्द था पुर्दगाली खुद को सागर का स्वामी कहते थे दच्छिड पूर्व एसिया से पुर्दगालीों को डचों ने बाहर किया था पंद्रे सो तीन इसवी में अलमेडा ने टर्की उजरात मिस्स की सेउक्त सेना को पराजित कर खुगली को बंगाली की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड़े के रूम में इस्तेमाल किया थे पुर्दगाली गुआ दमन और द्वीप पर 1961 तक सासन करते रहें सबसे पहले यह आये पुर्दगाली और सबसे बाद में गए गुआ दमन और द्वीप पर कप्तागधिका रायन का 1971 तक इनका सासन रायन भारत में तमाकू की खेती जहाज निर्मान पेंटिंग पर इसकी सुरुआत आपके पुर्दगाली ओने ही की थी पुर्दगाली ओन के पास अंतिम रूप से गुआ तमन और द्वीप चेत रह गये थे आगे बात करेंगे हम लोग करने वाले हैं डच इनके डच के बारे में भारत में भारत में ब्यापार के लिए सरप्रिथम पुझी सेयुक्त पुझी डचों ने आरम की क्योंकि इसमें लगू कम्पणियों की रजना इसपर्च नजर आती है डचों ने पुर्ट गालीयों उपराजित कर आध्वनी कोची में 1663 में फोर्ट बिलियम का निर्माड कराया डच इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1602 इसमी में हुई थी बारतियों महादी पडच उपस्ती थी 1605 से 1825 तक रही कब से 1605 से 1825 तब डचों को अंग्रेजों ने 1769 में बेदारा की लड़ाई में बुधितरे फराजित किया था बेदारा की लड़ाई किन किन के बीच हुई थी डचों के और अंग्रेजों के बीच 1769 में अब बात करें यूरोपियों की पिथम फैक्टरियों की बात करें तो पुर्दगालियों की पंदरेसो दो में कोचीन केरल में स्थापित वी थी डचों की बात करें तो 1605 में मसुली पठनम आंधिपदेश में हुई अंग्रेजों की 1611 में मसुली पठनम आंधिपदेश में डैनिस की 1620 में रावन कोर तंजोर में और फ्रांसी सी 1668 में सूरत में करीकाल 1645 चिन सूरा 1641 में ठीक है? कब 1641 में आंगे हम लोग बात करने वाले हैं आंगे करेंगी क्या है? 1690 में 1690 इसवी तक डचों की मुख व्यापरी कोटी पूली कट में थी 1690 इसवी की बार डचों नागा पठनम में मुख्याला बनाया था उनके बार डचों के बाद आते हैं आपके अंग्रेज हैं अंग्रेजों के पारे में बात करने तो भारत आने वाला पहला अंग्रेज जहाज रेड डेगन था इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना 1620 इसवी में हुई ये जहागीर से मिलने आगरप आया केप्टन होकिन्स जहागीर के दरबार में 1608 इसवी में आया अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्टरी 1611 इसवी में मसूली पटनम में खोली थी जहागीर ने सूरत तथा पश्मी तटपर फैक्टरी खोलने की जाड़े 1613 में दी कब दी 1613 में अंग्रेज राजदूत सर्ट टॉमस रो 1615 इसवी में भारत आया बंबई से पहले अंग्रेजों का मुख्याला सूरत था मसूली पटनम गोलकुंडा राजी का पिरमुक बंदरगर था मद्रास में अंग्रेजों द्वारा इस्थापित के लेकाने नाम होट सेंड जोर्ज था आंगे बात करते हैं अंग्रेजों ने बंगाल में अपनी पहली कोटी 1659 में हुगली में इस्थापित की थी अंग्रेजों को सर्वुत्तम सोरा और अफीम बिहार से प्राप्त होता था अंग्रेजों ने बंगाल से कच्चारेसम, सोथी कपड़ा, सोरा तथा चीनी का ब्यापार करते थे क्या करते थे? 1659 Besides 1659 में सुलतान सुजा ने थीन हजार रुपए बार्सिक सुल के बदले अंग्रेजी कंपनी को बंगाल में ब्यापार का बिसेसादिकार दीया है अंग्रेजों ने हुगली को 1686 में लूटा अंग्रेजों ने हुगली को कभ लूटा? 1686 में अंगिरोजियों ने अपना मुख्याला 1686 में बंबई में बनाया 1661 में इसवी में इंग्लेंड के राजा चाल्स दुतिये का विवाय पुर्दगाली राजकुमारी कैतरीन के साथ हुआ 1661 के इस वी में इंग्लेंड के राजा चाल्स दुतिये का विवाय पुर्थगाली राचकुमारी कैथरीन के साथ हुआ इस आउसर पर पुर्थगालीयों ने चाल्स दुतिये को दहेश के रूम में बंबई दुई पिदान किया अंग्रेज हो दुदारा कलकत्ता मेंने में दुर्ग का नाम breath बिलिम रख था इंग्लेंड की समराट के सम्वाण में उक्त किलावंद विवसाय पितिष्ठान का नाम भूर्थ बिलिम रखा गया सरर्चार्स आर्चर इसका पहला फ्रिसीडेंट बना था कलकत्ता की स्थापना 1690 इसमी में जौब चार नौक ने की थी 1698 में अजी मुसान ने अंग्रेजों को 1200 रुपे में सुत्तानाती, कलीकत्ता एबं गुबिंधपुरी की जमियदारी दी थी अंग्रेजों के बाद फिर बात करते हैं हम लोग फ्रांसीसी के बारे में फ्रांसीसी ने अपनी पहली कोटी 1668 इसमी में सूरत में इस्थापित की लुई चोदरवी के मंतरी कॉलबाइट द्वारा 1664 इसमी में फ्रेंच इस्ट इंडिया कमपनी की स्थापना हुई फ्रांसीसीयों ने पॉंडू चेरी की निव 1673 इसमी में फ्रेंक मार्टिंग द्वारा लखे गई फ्रांसीसीयों ने बंगाल में चंदनगर की पिसेद कोटी 1690 से 1692 में बनाई थी अब बात करते हैं हम लोग 1731 में फ्रांसीसी गवर्नर्ट डूपले की निवकती गुई अब देखते हैं एवरोपियों की भारत में पिरमुक बस्तियों के बारे में पुर्दगाली की बात करें तो गौा दुई दमन बसाई बोल आदे पश्मी तटों पर तथा पूर्भी तटों पर बंबई सेंथों मद्रास की निकट हुगली बंगाल में डचों की बात करें तो मसूली पटनों 1605 पुली कट 1610 सूरत 1616 कासिम बाजार बड़ा नगर पटना बाला सोर नांग पटनम 1689 में और कोचीन 1663 में अंग्रेजों की बात करें तो सूरत आगरा, एहमदाबाद, भड़ोच, बंबई मद्रास, हरीहरपूर, बाला सोर, हुगली पटना, कासिम बाजार आती फ्रेंच की बात करें तो सूरत 1688 में मसूली पटनम 1689 और पांडिचेरी चंदनगर अब बात करते हैं अगरे बंगाल में कमपनी सासन की इस्थापना अंग्रेजों ने 1659 में बंगाल के गोगली में अपनी कोटी साय सुजा की अरुमती से बनाई मुर्सीत कुली खा बंगाल का दिवान 1722 में बना सत्रे सो चालीस में मूर्सीत कुली खां की ने धन के बाद सुजाउत् taughtム दीन ने सासन किया, टीक," इसके बाद आपका अली वर्दी खां सत्रे सो चालीस में बंगाल का नवाब बना, बंगाल बिहार उडिशा को मिलाकर बंगाल प्रांध की स्थापना सत्तरे सो तैटी सीसिमी में की गई अली वर्धी खाने अंग्रेजों तथ एवं फ्रांसिसियों को कलकत्ता एवं चंदग नगर में किलेवन्दी की इजाज़त नहीं दी थी ठीक है? मराठों के अकमर की कारण उडिशा का एक बड़ा हिस्सा अंग्रेजों को देना पड़ा भारत में अंग्रेजों का सबसे जानदा बिरूद मराठों द्वारा किया गया था आगे बात करते हैं स्तिराजुद दौला को सिराजुद दौला 1756 में बंगाल का नबाब बना किले बंदी नहीं हटाने के कारण सिराजुद दौला ने 15 जून 1756 को फोर्ट विलियम पर कबजा कर लिया अंग्रेजों ने सिराजुद दौला से हारने के बाद फोल्टा दुईपर सरन ली यह कई वार कुछ लेता है कि अंग्रेजों ने सिराजुद दौला से हारने के बाद कहां सरन ली थी फोल्टा दुईपर यह आपका सबसे मत्पूर योध फिलासी का योध फिलासी का योध की डेट आपको कब याद रखना है कब हुगा 23 जून 1757 को फिलासी बंगाल के नदिया जिले में भागी रती नदी के बाय तट पर इस्तित थे यह उध अंग्रेजों के सेनापती रोवर्ट किलाई एवं बंगाल के नवाब सिराजुद दौला की बीच हुआ जिसमें नवाब अपने सेनापती मीर्जापर की धोका दड़ी करने के कारण पराजित हुआ अंग्रेजों ने मीर्जापर को बंगाल का नवाब बनाया किसे मीर्जापर को बंगाल का नवाब बनाया पिलासी योद्ध के समय आलम गिर्दुती है, मुगल बास्ता है था, नवा की सेना करने ते तीन राजदुरों ही है, मेर्यापर यारल ती खां राय दुरलव कर रही थे आगे बात करते हैं, बिलेक हौल की घटना में, बिलेक हौल की घटना में 20 जून 1756 को एक छोटे कमरे में 146 अंग्रेजियों को बंद कर दिया गया था, 23 को छोड़कर दम गोठने से 123 ब्यक्ती मर गये थे इसमें, स्रेज दौला ने कलकत्ता कादिकारी मानिक चंद को बनाया, बंगाल का सबसे बड़ा पैंकर जगसेट था, मानिक चंद ने घूँस लेकर कलकत्ता अंग्रेजियों को सौप दिया था, अली नगर की संदी फरवरी 1757 में हुई थी, फ्रांसी सी बस्ती चंद नगर को अंग्रेजियों ने मार्च 1757 में जीता, फिलासी केहुद में नबाब की सैना कनेति थे, विस्वास गाती, राय दोलव, तथा मीर जाफर कर रहे थे, सिराजद दौला के बफादार सैना पती, मीर मदान, तथा मोहनलाल थे, जो फिलासी में लड़े, याद रखिए, आप लोगों से इसलिए तो बोलता हूँ, कि जो भी काम करो, फूरा 100% उसे मन लगा हूँ, ठीक, देखिए, यहां लेकर क्या लिखा हुआ है, विस्वास गाती, पता है, सिंधिया के बारे में, सिंधिया है, सिंधिया खांदान के बारे में विस्वास गाती लिखा हुए है, रानी लक्षिमी भाई महान रानी लक्षिमी भाई को महान बुला जाता है लेकिन सिंदिया परिवार को बिस्वास गाती किया था किसने उनके बाप दादाओं ने और भुगतना किसे पढ़ रहा है अभी भी किताबों में चपा हुआ है खुले सब्तों में कि सिंदिया परिवार बिस्वास गाती था तो जो भी खरिये मैं तो कहता हूँ कि इमानदारी से करिये क्योंकि अगर 200 वरसों तक अंग्रेजों ने राच किया तो अंग्रेजों में कोई वो नहीं था अगर हमारे भारत के साथ ना देते तो ठीक है जब घर में ये साथ देने वाले ना हो तो आदमी कितना डटकी लड़ सकता है जिसका भी साथ दीजिए कोई भी हो मन से दीजिए अगर कोई आप पर आँख बंद करके भरुसा करता है तो वो उसकी प्रॉबलम नहीं है समझे आपकी अच्छा ही है कि आप पर आँख बंद करके भरुसा कर रहा है अब आपका करता बंदा है कि या तो उसे अंदाद गोसित कर दीजिए या उसका साथ दीजिए जो भी आपकी इच्छा हो जो आपको अच्छा लगे मैं तो यही कहूँगा कि अगर मेरे उपर कोई भरुसा कर रहा है आप बंद करके तो मैं उसका भरुसा किसी भी कीमत में नहीं तूटने दूँगा आप लोगों का आप लोग जाने क्योंकि मैं हमेशा सच का साथ दूँगा कोई हमारे वलफर अगा कुछ कर रहा है तो मैं उसका भरुसा नहीं तूटने दूँगा 1757 इसवी में मीर जापर को बंगाल का नवाब बनाए गया 1757 में मीर जापर को बंगाल का नवाब बनाए गया सिराजय दौला की अत्या मीर जाफर के पुत्त मीरान नकी कल दी मीर कासिम 4760 च्वीवन बंगाल का नवाब बना मीर कासिम ने दस्तक के दुपेव को रोकने के लिए देशी ब्यापारियों को भी निसल्ग ब्यापार करने का अधिकार प्यदान किया कम्पनी तथा उसकी अधिकारियों को भरपूर मात्रा में धन्दी कर मीर कासिम अंग्रेजों के हस्तिप से बचने के लिए सीगी अपनी राध्दानी को मुर्शीदाबाद से मौंगेर हस्तांति कर लिया उद्धय नाला की युद में फराजित होने के बाद मीर कासिम ने पठना हत्याकन करवाया था बकसर के युद में अंग्रेजी सेना का नितित हेक्टर मुन्रो कर रहा था याद रखना है बकसर फिलासी के युद में कौन कर रहा था? रोबर्ट कलाई नेतित कर रा था और बक्सर का यूद में अपरा का हेक्टर मुन्रो ये कई बार कुश्चन पूँच लेते हैं ठीक है बक्सर का यूद बक्सर का यूद हुगा आपका 23 अक्टूबर 1764 को बक्सर का यूद अंग्रेजों तथा मीर कासें अवद के नबाब सुराजित दोला सुजाओ दोला और मुकल बासायर साह आलम दुतिये की सयुक्त सेनाओं के भीच हुआ था अंग्रेजी सेना का नितित आपका हेक्टर मुन्रो ने किया जिसमें अंग्रेज विजय हुए 1765 में हुई कंपणी ने मुगल समराट को 26 लाक रुपे वार्सिक देना सुईकार किया 1765 में बंगाल का नवाब नजमुद दौला को बनाएगा लगान बसूलने के लिए कंपणी ने बंगाल के लिए मुहमद रजाखा इवन बिहार के लिए सिताब राय को निप किया था 12 अगर्स्त 1765 को कि साही फर्मान के अनुसार मुगल बासाय साह आलम दुतिये ने 1675 में बंगाल में दूएदिषाषन की इस्थाफना की 1765 में भंगाल में भाएङकर अकाल पड़ा अकाल के समय काड्यर बंगालका गवर्नर था अकाल की समय कार्टियर बंगाल का गवर्णर था बंगाल में 2772 इसबी तर चला जब तक 3772 इसबी तर तो यह थे आपके भारत में एरोपियन कंपनी का आगमन जो एरोपियों आए उनका आगमन आगे हम लोग बात करेंगे 17857 का विद्रूर बहुत ही मत्पूर है 1857 का विद्रूर इससे एक नाई कुश्चन्स पूंचना जाता है हर वार किसी ना किसी परीच्चा में ठीक है बहुत ही मत्पूर है